2.4 कह क्या रहा है जरा समझिएगा, सावधान। कह रहे हैं explain the statement clearly, NCERT की बुक में है, उसमें क्वेश्चन लिखा हुआ है, explain the statement clearly, to call a dimensionless quantity large or small is meaningless without specifying standard for comparison. क्या मतलब है? ये तो इंग्लिश में दिया हुआ है और इंग्लिश मीडियम वालों की इंग्लिश बड़ी बढ़िया होती है, हम देखें ना, बहुत बढ़िया होती है। ये कह रहे हैं कोई अगर डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, उसने कहा ये क्वांटिटी बहुत बड़ी है, बोले या बहुत छोटी है, तो बोले बहुत बड़ी बहुत छोटी कुछ नहीं होता है, आपको कंपेरिजन करना पड़ेगा किसी चीज़ से। भाई आप कहेंगे मान लिया एक एग्जाम्पल मैं लेता हूँ, कोई डायमेंशनलेस क्वांटिटी आप जैसे एंगल आपने लिया, कहेंगे ये एंगल बहुत बड़ा है, कितना बड़ा है भाई, तो आपको बताना पड़ेगा कि ये तो 45 डिग्री से भी बड़ा है, ठीक है, या तुम तो बड़ी मोटी हो, कित-, कितनी मोटी हो तो बताना पड़ेगा, तुम तो उनसे सीमा से भी मोटी हो, तो कंपेयर कर दिया आपने। तो बोले यहाँ पर कंपेरिजन करना पड़ेगा। मतलब इसमें यह है कि अगर कोई स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि it is very large या वेरी स्मॉल, तो इतना पर्याप्त नहीं होगा, आपको उसको कहीं न कहीं कंपेरिजन, कौन सी क्वांटिटी बारे में बात कर रहे हैं, डायमेंशनलेस क्वांटिटी। भाई जो फिजिकल क्वांटिटी है उसमें तो आप ऑलरेडी बताओगे 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, वहाँ तो बताओगे ना 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर मालूम है, लेकिन डायमेंशनलेस क्वांटिटी में यूनिट तो होती नहीं, और आप केवल उसको वेरी लार्ज वेरी स्मॉल बोल रहे हैं, तो वो नहीं, वेरी लार्ज वेरी स्मॉल करने में आप एक तो उसकी वैल्यू को आप आइडिया नहीं लगा पाओगे, तो उसके लिए आपको कंपेयर करना पड़ेगा। जैसे आपने कहा न्यूक्लियस इज वेरी स्मॉल, क्या कितना स्मॉल, आदमी कंपेयर कर रहा है कि कितना स्मॉल की बात कर रहे हैं, बोले सही दुबले पतले एपी वाजपेयी हैं, इनसे भी स्मॉल, आइडिया लगा रहे हो ना तुम, तो बताएँगे वो सुई की नोक से भी स्मॉल, तो अब आप समझ गए कि सुई की नोक हमने देखी है, उससे भी स्मॉल, मतलब बहुत स्मॉल की बात कर रहे हैं, समझ में बात। इसके बाद दूसरी बात ये कह रहे हैं, जैसे मान लिया in view of this reference कुछ स्टेटमेंट ये दिए हुए हैं कि in view of this reframe the following statement, reframe करिए। जैसे लिखा atoms are very small object, पहले उन्होंने कहा डायमेंशनलेस क्वांटिटी को बिना किसी से कंपेयर किए आप केवल वेरी स्मॉल वेरी लार्ज बोलोगे तो काम नहीं चलेगा। बोले ठीक है मैं एक बात कहता हूँ, जैसे मैंने कहा कि atoms are very small objects, हमने बोला एटम्स तो एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, एक, एक चीज़ है एटम, वो बहुत स्मॉल क्वांटिटी है, वेरी स्मॉल ऑब्जेक्ट है, तो आप इतना करने से काम चल जाएगा। आप सोचेंगे कितना स्मॉल हम सोच सकते हैं, ठीक है, तो आपको क्या बताना पड़ेगा, आपने कहा as small as smaller than the tip of the pin, जो पिन होता है उसके टिप, जो निडल होती है उसके टिप से भी स्मॉलर, वेरी वेरी उससे, तो आप एक कंपेयर कर ले गए कि भाई एक पिन होती है, एक तो सुई मान लो, सुई का सबसे आगे का कोना बहुत छोटा सा होता है, उससे भी छोटा, कंपेयर हो गया, तो एक दिमाग में आइडिया हो गई। जैसे अगला कहा गया कि a jet plane moves with a great speed, एक जेट प्लेन जो मूव करता है ग्रेट स्पीड से। अब भाई जेट प्लेन की स्पीड ग्रेट स्पीड का मतलब क्या होता है? हम तो साइकिल से चलते हैं, अब साइकिल से जो तेज चले हम समझ जाते हैं ग्रेट स्पीड। बोले अच्छा अच्छा अच्छा, ग्रेट स्पीड मतलब मोटरसाइकिल से भी तेज ज़्यादा, बताना पड़ेगा ना। तो कंपेयर किससे आप करेंगे भाई? जैसे एक समुद्र का मेढक, एक, एक, एक समुद्र का मेढक कुएं में गिरा। अब कुएं के मेढक ने कहा समुद्र कितना बड़ा होता है, तो आप केवल कह दो समुद्र बहुत बड़ा होता है तो उससे काम चल जाएगा। तो उस कुएं समुद्र वाले ने कहा बहुत बड़ा होता है, तो उसने एक जंप लगाई ऐसे, बोले इतना बड़ा, एक ऐसे जंप लगाई इतना बड़ा, वो समझ नहीं पा रहा था ना, तो आपको कंपेयर करना पड़ेगा ना। तो इन्होंने कहा कि jet plane moves with great speed, तो आप लिखेंगे its speed is more than the speed of super fast train, या more than the speed of, ऐसा बोल दीजिए। तो सुपर फास्ट ट्रेन से आपने या, या, या more than the speed of bullet train, तो इस आदमी के दिमाग में एक सेटअप आ गया कि बुलेट ट्रेन होती है उसकी स्पीड हमने पढ़ी है 300 किलोमीटर पर घंटे ऐसे पढ़ी है, इसका मतलब वो उससे भी तेज चलता है। तो कंपेयर करना पड़ेगा ना, समझ में आ रही है हम कह क्या रहे हैं। जैसे कहा गया कि mass of Jupiter is very large. अब mass of Jupiter is very large का मतलब क्या होता है? अब वेरी लार्ज का मतलब हम सोचते 70 किलो का होता है क्या? भाई हम 50 किलो नहीं उठा पाते, तो 70 किलो हमारे लिए कैस-, कैसी वैल्यू है? Very large. तो 70 किलो होता है, एक क्विंटल होता है, एक टंकी भर का होता है। तो हमने कहा it is larger than the mass of earth. अब अर्थ का मास हमारे दिमाग में है, तो हमें किसी ऐसी क्वांटिटी से कम, हम वैल्यू नहीं उसकी बताएंगे, लेकिन ऐसी क्वांटिटी से कंपेयर कर देंगे कि सामने वाला थोड़ा सा आइडिया लगा ले जाएगा कि इसका मास कितना हो सकता है। समझ में आई बात? जैसे कहते हैं air inside the room contains a large number of molecule. Inside the जो रूम है वो बहुत सारे मॉलिक्यूल उस एयर के होते हैं। तो अब आपको बहुत सारे मॉलिक्यूल कितने? 2000, 3000, 50,000, 1 लाख, 1 अरब। तो आपने कहा नंबर ऑफ जितने एयर में जो मॉलिक्यूल, जो एक मोल होता है ना, एक मोल से बहुत बड़ी वैल्यू उसकी होती है। अब एक मोल हमको मालूम है ten power twenty three atoms होते हैं, तो मैंने उससे कंपेयर कर दिया, तो एक आइडिया हो गई कि उतने से ज़्यादा ही होंगे। ठीक है, जैसे कहा proton is much more massive than the electron. हाँ ये सही है। जब हमने कहा proton is much more massive than electron, कि जो प्रोटॉन होता है वो इलेक्ट्रॉन की मास की तुलना में बहुत ज़्यादा होता है, तो ये कंपेरिजन फाइन है, क्योंकि हमने कंपेयर कर दिया ना। अगर मैं कहता कि प्रोटॉन का मास बहुत ज़्यादा होता है, तो आपने कहा अच्छा कहा जुपिटर से भी ज़्यादा होता है। अब आप कंपेयर नहीं कर पा रहे हैं, किससे कंपेयर करोगे? तो आपने इलेक्ट्रॉन से किया कि इलेक्ट्रॉन के मास की कंपेरिजन में प्रोटॉन का मास, तो ये आपका फेयर स्टेटमेंट है, मतलब ये सही स्टेटमेंट है। तो इसके लिए कहेंगे इट इज करेक्ट स्टेटमेंट. मतलब आपसे कहा गया कि atoms are very small object, it is not correct statement. आपको जब कोई चीज लार्ज या स्मॉल बतानी पड़ेगी तो आपको कंपेयर करना पड़ेगा। ठीक है, अब तुम तो बड़ी सुंदर लग रही हो, अब अगले को समझ में नहीं आ रहा है, मार बाबा शीशा देख रहा है हम तो बड़ी सुंदर लग रही है, हमारी बड़ाई की गई है, और बाद में मन में हमने कह दिया भैंस से भी ज्यादा।
तो ये तो देखो ना सामने वाला कंपेयर किससे कर रहा है। <laughs> मन में हमने कह दिया तुम बड़ी सुंदर लग रही हो, मैं इससे भी ज्यादा, मन में कह दिया। तो अब सुंदर देख करके तो ऐसे हमसे वो लोग कहते बड़े स्मार्ट लग रहे हो, अरे हम अपनी स्मार्टनेस जानते हैं ना, तो हम शीशा नहीं देखते हैं। तो अगर केवल स्मार्ट लग रही हो तो सामने वाला समझ नहीं पाएगा ना, तो आपको बताना पड़ेगा किससे कंपेयर करना पड़ेगा ना। तो जैसे कहा गया कि speed of sound is much smaller than the speed of light. अब साउंड की स्पीड हमने कहा मच स्मॉलर है, केवल हम कह देते मच स्मॉलर तो समझ में नहीं आता ना, हमने कह दिया much smaller than the speed of light, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। समझ में आई बात? यानी कोई भी क्वांटिटी को अगर कंपेयर करना है तो लार्ज और स्मॉल कहना पर्याप्त नहीं है, आपको किसी नोन क्वांटिटी से कंपेयर करना पड़ेगा। समझ में भाई बात?